तो चलिए बच्चों अभी जैसे हमने इसके पहले दो चुम्बक लेकर उसके समान ध्रूओं को आमने सामने रखकर चुम्बक की बल रेखाएं खीची अब हम दोनों चुम्बक के असमान ध्रूओं को आमने सामने रखकर चुम्बक की बल रेखाएं खीचने जा रहे इसके जैसे के हमने पहले प्रक्रिया की थी सफेद कागज, कोरा कागज, उसमें बीच की लाइन हमने किची और इस चुम्बकी सूइ की मदद से इसकी सूइन और लाइन को सीध मे लेकर आए और इसेप दोनों यह देखिए यह उत्रिद्रु है यहाँ हम यह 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 हम से इसका दक्षनी ध्रु याने है यह इसका तरहों दिखाये देधे और इसकी तरह Tombac तेल है उसके ठीक सामने ये निशान हमने लगा दिया और उसके बाद वापस से उसी प्रक्रिया की अनुसार इस नोप को यहां सामने करके फिर से ये दूसरा निशान आगे बढ़ते जाते हैं देखते हमें यहां किस प्रकार की बल रिखाए मिलेंगी यह गिल्कुल ऐसे ही हम बढ़ते चले जाएंगे देखिए उत्री ध्रू से निकलती हुई निकलने के बाद यह दक्षुनी ध्रू की तरफ जाती हुई एक निशान और लगा ले फिर हम इन बिंदो को मिला लेंगे अब हम जब इनको मिलाते हैं तो यह हमें एक चुमक की बल रेखा मिल जाएगी आप इसे फ्री हेंट से इस प्रकार मिला सकते हैं यह देखिए यह उत्री ध्रू से निकलती हुई और दक्ष्णी ध्रू की तरफ जाती हुई इसलिए इसमें इस तरह के का तीर के निशान होंगे चलिए अगली चुमक की बल रेखा कीश लें देखिए फिर से उसी प्रकार तो बच्चों देखिए जब चुमबक के असमान ध्रूओं को हमने आमने सामने रखा तो हमें इस प्रकार की बल रेखाए प्राप्त हुई जो उत्तरी ध्रू से निकलकर दूसरे चुमबक के दक्ष्णी ध्रू की तरफ चल रही है और यह ज में दिखाई दे रही है यह भी उत्तरी ध्रू से निकल रही है और इसी चुमबक के दक्ष्णी ध्रू की तरफ जा रही है बिल्कुल इसी प्रकार यह जो आपको यहां पर दक्ष्णी ध्रू में आती हुई दिख रही है वो इसी चुमबक के उत्तरी ध्रू से निकल रही झाल झाल